नमस्कार प्रियदर्शेकों आजम शुक्र के बाराय भाव या बाराय च्ञार्चण। कुंदले में शुकर कैसा है इस पर यह फल निर्वर है नवम बाव में स्टित शुकर का फल नवम बाव में शुकर स्टित होने के कारण आप शारीक रूप से बलिष्ट होगे आप धार्मिक शुद्दचित और परवकारी और गुरुवान व्यक्ति है आप इश्वर पर होता है अतह आप में भी ये गुन होने चाहिए गुरुजनों देवों और अठितियों की सेवा करने में आपको आनद आता है आप दयालू उदारों संतोशिवे सबाव के है आपकी रूची गायन पादन सिनिमा जैसी ललित कलाव में आपकी रूची होनी चाहिए अत्वा आप इन कलाव में दक्ष हो सकते है आप एक अच्चे अभिनेता कावे नाटक परने वाले और विद्या व्यासनी हो सकते है आपको समुध्रिपवास करने का मोका भी मिल सकता है आपकी स्टर पर आपकी गनना जनाध्यों में होगी आप अपने बहुबल से भूप धन अजि है आपके धन में रुद्धी होती रहेगी आपको सभी प्रकार के भोटिक सूख की प्राप्ति होगी आप उत्तम परिधान पहनने वाले राच्प्रिय व्यक्ति गे विवा के बाद आप अधिक सपल होगे यहां स्टित पिता के लिए कभी कबार थोड़ी प्रटिकुलता दे सकता है दशम वा में श्टित शुक्र का फल दशम वा में श्टित शुक्रा आपके शरीर को सुंदर बनाता है और आकशत व्यक्ति वो देता है आपका सबव शांथ और मिलासार होगा आप विवादों से बचने का भरशक प्रयास करते है आम तोर पर आपका नैटिक आचरन अच्चा ही रहेगा आप धार्मिक और शद्दालू सबावके होगे यग्णिय और पूजा पात में भी आपकी अच्ची रोची होगी दान पुन्य जैसे कार्यों में आपकी पूरिश शद्दा होगी आपको अनेक सास्त्रों का ग्यान होगा आप एसस्वी व्यक्त होगे और लोग आपको आदर्निय और मानिय मानते होगे आप एक अच्चे वक्ता होगे दन धोलत की कमी आपको नहीं रहेगी आपके पास सोना चांदी रटना इट्याटी का संग्रव हो सकता है राजपक्ष या सरकार से भी आपका जुड़ा हो सकता है या तो सरकारी नोक कर सकते है अथ्वा कोई पड़ प्रतिष्टा पास सकते है आम तोर पर आप जिस चीज का संकल्प करेगे वह पूर्णत को प्राप्त होगी आप विपरिट लिंग्यों के चहते होगे आपका विवा उच्चकुल में होना चाहिए विवा के पच्चात भाग्य नटी और धन लाब होना चाहिए जीवन साथी से आपको अच्चा लाब और सम्मान प्राप्त होगा गायक वादन सहित्य रचना चित्रकारी जैसी ललित कलाव में आपकी अच्छी रूची होगी आपका जीवन सुखी रहेगा और आप विविनन देशों में परवास करेगे एक आदश बाव में श्चित शुकर का फल यहां श्चित शुकर आपको विविनन शूप परिनाम देगा आपका सवरूप आकशक और शरीट निरोगी होगा आप गुनवान और अच्चे सबाव वाले व्यक्ति है आप अट्यन्त सुशिल और परवकारी है आपकी रुची नुर्थ्य और गायक विज्या में हो सकते है आप संगित पसंद करते है आपके घर परिवार के लोग भी संगित पसंद हो सकते है आप सबाव से उदार और सदचार संपन्न वेक्ति है आप उट्टम गुनों से संपन्न विनोधी और सत्य बोलने वाले वेक्ति है आप शूप कर्म करने वाले वेक्ति है आप सबाव से धार्मिक और सास्त्रोचित अचरन करने वाले है आप ज्यानी और इश्वर भक्त है आपके घर में सभी प्रकार की समृद्धी और सम्पनता रहेगी नेमित रूप से धनाग्मन होता रहेगा और दिनो दिन धनृद्ध होटी जाएगी आप जोहरी, राच्किय, व्यक्तियों से लाप पाने वाले स्रियों से सम्बंधी से कमाई करने वाले गरंटकार या लेकक हो सकते हैं इमारते बनवाने का काम भी आपको लाब दे सकता है विवा के माध्यम से भी आपको लाब मिलेगा 12 बाव में श्टित शुकर का फल यहां शुकर के श्टित होने के कारण आप वह भयुक्त और टेजश्विय होगे आप गुनवान लोगों का आधर करने वाले और स्ट्रेश्ट कर्म करने वाले व्यक्ति है गुनवान लोग की आपकी कदर करते है आपको जीवन में धन संपत्ति का आभाव देखने को नहीं मिलेगा आप वहरत के कामों में धन खर्च करने से बचना है लेकिन आपने सुख सविधाव के लिए खर्च करने में संगोच नहीं करते हैं आप अपने धन को शुब कर्म में खर्च करने का आणन्द कानुभग करते हैं यहां का शुकर काम क्रिडा में निपूंदा देता है आपका विवा अप्यक्षकृत जल्दी हो सकता है आप विपरित लिंगियों के आकर्षन का केंडर होते हैं आप अपने आचरन से सबको प्रसनक रखने की कोशिच करते हैं और भूद हर्टक कामयाब भी होते हैं आपके मित्रों की संग्या खुब हो सकती है अशुक्पल के रूप में यहां का शुक्र आपको कामुग बना सकता है अथवा बढ़ने के साथ-साथ मितापा आप पर हावी हो सकता है कभी-कभी विवेर्त के कामों में भी आप बड़ा खर्च कर सकते हैं आत्मनिय जनों से मन मुता हो सकता है विरोडियो के अपट को न समझते हुए आप उसमें आत्मनियता रख सकते हैं आप पत्नी की बेगदरी कर सकते हैं या विवाहतर संबंध में रुची हो सकती है हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक कीजिए धन्यवाद